नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Uttar Pradesh में BJP की प्रचंड जीत का असर अब महाराष्ट्र में भी देखने को मिल रहा है। BJP की ये जीत न सिर्फ Uttar Pradesh में विपक्षी दलों को परेशान कर रही है, बल्कि महाराष्ट्र तक भी एन सी पी और शिवसेना जैसी पार्टियों की मुश्किलें बढ़ा रही हैं। या यूं कहें कि इस जीत से शिवसेना तिलमिलाई हुई है, क्योंकि Uttar Pradesh में शिवसेना की जमानत जब्त हो गई। नोटा से भी कम Vote शिवसेना को Uttar Pradesh में हासिल हुए हैं और यही वजह है कि इस तरीके से लगातार शिवसेना के नेता और खासतौर पर शिवसेना के सांसद Sanjay Raut लगातार बयानबाजी कर रहे हैं। और इसी कड़ी में Sanjay Raut का बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने चार राज्यों में BJP की जीत पर शिवसेना के सांसद Sanjay Raut ने BJP पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि BJP ने बड़ी जीत हासिल की है, लेकिन उसे कामयाबी को पचाना सीखना चाहिए। सिर्फ इतना ही नहीं, Sanjay Raut ने अखिलेश यादव की तारीफ में कसीदे पढ़ते हुए mayawati और असदुद्दीन ओवैसी को निशाना बनाया। कहा कि BJP का राज्य था Uttar Pradesh और अब भी है, लेकिन अखिलेश की सीटें तीन गुना बढ़ी हैं। Samajwadi Party बयालीस से एक सौ पच्चीस पहुंची है। mayawati और ओवैसी ने BJP की जीत में योगदान दिया है, इसलिए उन्हें पद्म विभूषण और भारत रत्न देना चाहिए। ये Sanjay Raut का बयान सामने आया है। यानी साफ तौर पर mayawati और असदुद्दीन ओवैसी को इस जीत के लिए वो जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। उन्हें पद्म विभूषण और भारत रत्न देने की वो बात कर रहे हैं। हालांकि Sanjay Raut इस जीत से कितना ज्यादा तिलमिलाए हुए हैं, ये उनके बयानों में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। वो कह रहे हैं कि इस जीत से BJP की उन्होंने कुछ भी नहीं खोया है, लेकिन अगर आंकड़ों पर गौर की जाए तो पता चलेगा कि Uttar Pradesh में जिस तरीके से शिवसेना ने खुद को कहीं ना कहीं ढूंढने की कोशिश की, फिर चाहे वो Samajwadi Party की आड़ में की गई हो, वो चुनाव लड़ी, लेकिन जिस तरीके से उनके तमाम कैंडिडेट की जमानत जब्त हो गई, नोटा से भी कम Vote शिवसेना को Uttar Pradesh में मिले हैं। और सिर्फ Uttar Pradesh में ही नहीं बल्कि गोवा और मणिपुर जैसे राज्यों में भी शिवसेना का यही हाल हुआ है। यानी शिवसेना ये जरूर जान चुकी है कि महाराष्ट्र तक ही शिवसेना सीमित है, लेकिन ख्वाब जो हैं, जो सपने हैं, वो Uttar Pradesh न सिर्फ बल्कि लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में प्रधानमंत्री Narendra Modi को हराने का है, वो भी अपने बलबूते पर नहीं बल्कि तमाम दूसरी पार्टियों के बलबूते पर Shiv sena इस कोशिश में है कि वो BJP को किसी तरीके से हरा पाए और शायद यही वजह है कि इस तरीके से अखिलेश यादव का गुणगान किया जा रहा है। लेकिन Shiv sena इस हार से कितनी ज्यादा परेशान है, कितनी ज्यादा तिलमिलाई हुई है, ये लगातार उनके बयानों में देखने को मिल रहा है। जहां एक तरफ Sanjay Raut से लेकर एन सी पी प्रमुख Sharad Pawar, जो कि उनकी पार्टी अखिलेश यादव के साथ मिलकर गठबंधन करके Uttar Pradesh में चुनाव लड़ने का फैसला किया था। आपको बता दें, Samajwadi Party ने महज एक सीट जो है वो एन सी पी को दी थी और उसके बलबूते Uttar Pradesh में कहीं ना कहीं सेंध लगाने की कोशिश ये तमाम महाराष्ट्र की पार्टियां कर रही थी। लेकिन जिस तरीके से Uttar Pradesh के नतीजे सामने आए हैं उसके बाद लगातार विपक्ष परेशान है कि आखिर ये नतीजे जो हैं वो कहीं ना कहीं उनके आकलन के मुताबिक नहीं आए हैं। जिस तरीके से Uttar Pradesh समेत गोवा और यहां तक कि मणिपुर और साथ ही उत्तराखंड की जनता ने BJP पर भरोसा जताया है। अब हम देख रहे हैं कि किस तरीके से महाराष्ट्र में कहीं ना कहीं BJP को घेरने के लिए पंजाब का सहारा लिया जा रहा है। Sharad Pawar से लेकर Sanjay Raut जैसे नेता अब पंजाब को लेकर BJP पर सवाल उठा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि वहां इतने बड़े बड़े दिग्गज नेता हार गए, BJP की ओर से चुनाव प्रचार किया गया, लेकिन चार राज्यों में जो BJP ने प्रचंड जीत हासिल की है उसे वो पूरी तरीके से दरकिनार कर रहे हैं, उसे वो देखना नहीं चाहते हैं। तो इससे ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि विपक्ष के लिए ये नतीजे कितने ज्यादा परेशान करने वाले हैं और कितनी मुश्किलें आने वाले वक्त में कहीं ना कहीं ये तमाम विपक्षी दलों के लिए खड़ा कर रहे हैं। जो विपक्षी दल कहीं ना कहीं एक अलायंस बनाने की कोशिश कर रहा है BJP के खिलाफ, और कोशिश ये है कि लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस तक किसी भी तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi को टारगेट किया जाए, किसी भी तरीके से उन्हें हराया जाए, लेकिन कामयाबी मिलती दिखाई नहीं दे रही है। और जिस तरीके से BJP ने Uttar Pradesh में ये प्रचंड जीत हासिल की है, इसके बाद न सिर्फ Uttar Pradesh बल्कि देश भर के तमाम जो BJP शासित राज्य हैं, खासतौर पर तमाम नेताओं के ट्वीट सामने आए हैं, बयान सामने आए हैं, क्योंकि BJP ने ये बड़ी और रिकॉर्ड जो जीत है वो हासिल की है। इस पर महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस का बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बधाई देते हुए ये कहा है कि क्योंकि बुलडोजर बाबा के बुलडोजर ने काम किया, Uttar Pradesh में गए BJP कार्यकर्ताओं ने BJP का गौरव बढ़ाया है, आपने Samajwadi Party का सफाया कर दिया और BJP फिर जीत गई। इसके लिए उन्होंने Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को धन्यवाद दिया है, उन्हें बधाई दी है। जिस तरीके से BJP ने ये बड़ी जीत Uttar Pradesh में हासिल की है, जाहिर तौर पर दो सौ तिहत्तर सीटें चार सौ तीन विधानसभा सीटों में से हासिल की हैं, तो ये अपने आप में एक बड़ी जीत है, क्योंकि सैंतीस सालों का रिकॉर्ड तोड़ते हुए आ, ऐसा हुआ कि कोई जो मुख्यमंत्री है वो दोबारा मुख्यमंत्री बना हो और Uttar Pradesh में CM Yogi आदित्यनाथ ने ये रिकॉर्ड जो है ये अपने नाम किया है। तो जाहिर तौर पर ये बड़ी बात है जिस तरीके से BJP ने ये बड़ी जीत हासिल की है। हालांकि महाराष्ट्र में चूंकि बी एम सी के चुनाव हैं तो ऐसे में Uttar Pradesh के सियासी नतीजों का असर जो है, इन चुनावी नतीजों का जो असर है वो महाराष्ट्र में बी एम सी के चुनाव में बखूबी तरीके से देखने को मिल सकता है। और शायद यही वजह है कि इस तरीके से Sanjay Raut तिलमिलाए हुए हैं। हालांकि सवाल उनसे ये भी पूछा गया था कि Uttar Pradesh, गोवा और साथ ही मणिपुर में उनकी जमानत जब्त हो गई, उनके कैंडिडेट जीते नहीं, खाता नहीं खोल पाए। तो इस पर Sanjay Raut ने जो जवाब दिया, उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी को नोटा से भी कम Vote इसलिए मिले हैं क्योंकि उनके पास नोट कम थे। उन्होंने ये भी कहा कि BJP को अपनी सफलता को पचाना सीखना चाहिए। कुछ लोग ही सफलता को पचा पाते हैं, विफलता को तो पचाना आसान है लेकिन सफलता को पचाना मुश्किल है। उसकी जीत अच्छे चुनाव प्रबंधन के कारण हुई है, ये Sanjay Raut की ओर से बयान दिया गया है। तो कुल मिलाकर मुश्किलें लगातार महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी सरकार की बढ़ रही हैं, खासतौर पर शिवसेना की, क्योंकि आने वाले वक्त में शिवसेना के लिए महाराष्ट्र में मुश्किलें कई गुना बढ़ती दिखाई दे रही हैं। फिर चाहे वो बी एम सी का चुनाव हो या उसके आसपास जितने भी चुनाव अभी तक महाराष्ट्र में हुए हैं, तमाम निकाय चुनाव हुए हों या फिर जिला सहकारी बैंक के चुनाव हुए हों, उसमें BJP ने प्रचंड जीत हासिल की है। और कहीं ना कहीं शिवसेना को यह अंदाजा हो चुका है कि BJP की Uttar Pradesh में, उत्तराखंड और गोवा, साथ ही मणिपुर जैसे राज्यों में ये जीत अब महाराष्ट्र में शिवसेना की मुश्किलें कई गुना बढ़ा सकती हैं। फिलहाल अगर नतीजों पर गौर किया जाए तो आपको ये बता दें कि शिवसेना जो लगातार गोवा में चुनाव प्रचार कर रही थी, तमाम दिग्गज नेता शिवसेना के वहां चुनाव प्रचार करने के लिए पहुंचे थे, फिर चाहे वो शिवसेना के सांसद Sanjay Raut ही क्यों ना हो, आदित्य ठाकरे, uddhav thackeray के बेटे, वो भी चुनाव प्रचार करने के लिए गोवा में पहुंचे, लेकिन वहां भी नोटा से कम Vote शिवसेना को हासिल हुए हैं। Uttar Pradesh में शिवसेना को महज ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री फीसदी Vote हासिल हुए हैं, जबकि नोटा को ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट Vote हासिल हुए हैं। गोवा में शिवसेना ने दस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे और सभी की जमानत जब्त हो गई। शिवसेना को गोवा की चार सीटों पर सौ से भी कम Vote मिले हैं। तो ये शिवसेना का हाल है और उसके बाद इस हाल को इस तरीके से शिवसेना के सांसद बयां कर रहे हैं, जहां वो ये कह रहे हैं कि mayawati और ओवैसी को पद्म विभूषण और भारत रत्न जैसे पुरस्कार मिलने चाहिए क्योंकि उन्होंने BJP की जीत में अहम योगदान निभाया है। लेकिन BJP की ये प्रचंड जीत इतना तय है कि विपक्ष और खासतौर पर महाराष्ट्र में अब कहीं ना कहीं महाविकास अघाड़ी सरकार के लिए बहुत ज्यादा परेशानी खड़ा कर रही हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।